अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हो तो आज ही हमारी ऐप डाउनलोड करिए Biostudy, जिसके अंदर आपको क्लास ट्वेल्थ का स्टडी मटेरियल साथ ही साथ बायोलॉजी के इंटरेस्टिंग कोर्सेस मिल जाएंगे। So hello students, welcome to Biostudy YouTube channel. मैं हूँ आपका बायोलॉजी टीचर सौरव गाड़गे। आज का ये जो वीडियो है वो बहुत ज़रूरी है क्योंकि थंबनेल में आपने देख लिया है कि time table मत बनाओ, study time table आपको बनाना ही नहीं है। अब क्यों नहीं बनाना वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। देखो, दो अप्रोच होते हैं। एक अप्रोच वो होता है कि मैं इतने समय में इतना पढ़ूंगा, वो पढ़ूंगा, ऐसा पढ़ूंगा, वैसा पढ़ूंगा। अब वो स्टूडेंट जो बहुत डेडिकेटेड है, ठीक है, जो बहुत डेडिकेटेड है वो time table बना सकते हैं। बिल्कुल वन परसेंट स्टूडेंट, सिर्फ वन परसेंट स्टूडेंट वैसे होते हैं जिनके अंदर टाइम मैनेज हुआ है, उनका पढ़ाई अब तक हुआ है। अब जिसने कुछ भी नहीं पढ़ा, अगर वो time table बनाए तो क्या वो फॉलो होगा? बिल्कुल नहीं, वो time table फॉलो नहीं होगा। आप नहीं, कोई भी time table उसको फॉलो नहीं कर सकता, कोई भी इंसान, कोई भी स्टूडेंट उसको फॉलो नहीं कर सकता वो time table को जो हम पहली बार बना रहे हैं, या फिर हमारे पास अभी बहुत सारा सिलेबस पड़ा है तो क्या हम उस time table से फॉलो कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। तो मेरी आपसे क्या रहा है, time table मत बनाइए, टास्क के हिसाब से काम करिए बस। बिल्कुल टास्क हमारा क्या है, आज हमें कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, कौन सा कंसेप्ट करना है, बस वो टास्क को कंप्लीट कर दो और सो जाओ। अब time table किसको बनाना चाहिए? जिसका शेड्यूल बहुत फिक्स्ड है, जिसको बीच में कोई काम नहीं आता। हमें बीच में काम आ जाता है, हमें कभी कभी नींद आ जाती है, कभी कभी हमारे आजू बाजू में कोई काम होता है तो हम उधर चले जाते हैं। तो time table जो है वो एक कंसिस्टेंट वे में फॉलो करना बहुत हार्ड हो जाता है। और स्टूडेंट के माइंड में एक फिर बाद में ऐसे चला जाता है कि मैं time table फॉलो नहीं कर पा रहा हूँ, मैं इस time table फॉलो ही नहीं करता, मैं पढ़ाई में अच्छा नहीं हूँ, तो एक बैड इंपैक्ट वहाँ पे पड़ता है। तो मैं बोलना चाहूँगा time table मत बनाइए, सिर्फ टास्क के बेसिस पे काम करिए। ये टास्क मुझे आप आज लेना है, ये टास्क मेरे आज के हैं, वो कंप्लीट कर देना है, ठीक है। सिंपल मैं आपको बताना चाहूँगा, डायरी बना लो, ठीक है। ये डायरी आप देख सकते हो, इसमें जो है वो सारे टास्क दिए गए हैं बिल्कुल। तो टास्क जो है वो यहाँ पे आपको बनाने पड़ेंगे और मुझे आज के दिन ये काम करना है, कल ये काम करना है, परसों ये काम करना है। तो इस हिसाब से क्या होगा, आप पेन और पेपर के साथ काम करोगे। नहीं तो कैसा होता है, हमारे माइंड में ही सारी चीज़ें होती है और माइंड से ही वो चली जाती है, माइंड में आती है और माइंड से चली जाती है। जब आप उस चीज़ को कागज़ पे लिखते हो ना, तब वो वास्तविकता में आती है, तब वो रियलिटी में आती है। बिल्कुल आपने लिखा है तो आपको पता होता है कि नहीं मुझे करना है, करना पड़ेगा, या फिर मेरा ये नहीं हुआ, ये चीज़ आपको समझ में आती है। लेकिन अगर माइंड में सोचोगे तो माइंड उसको भूल जाएगा, आप उसको भूल जाओगे। इसीलिए मैं आपको बोलना चाहूँगा, सिर्फ टास्क के बेसिस के ऊपर काम करिए, डायरी लीजिए, उसके ऊपर आज के टास्क लिखिए, मुझे ये काम करना है, कल के लिखिए ये काम करना है, ये चैप्टर पढ़ने हैं, क्योंकि अभी समय कम है, जिसके कारण अगर आप अच्छे से धीरे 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 छोटे छोटे अगर टारगेट्स बनाएंगे तो कुछ दिन के बाद आपको समझ में आ जाए कि हमारी जो डायरी है वो पूरी भर गई है, इतने सारे टास्क हमने कंप्लीट कर लिए हैं। और जब आप वो डायरी को देखोगे ठीक है, जब आप उस डायरी को देखोगे तो आपको एक कॉन्फिडेंस मिलेगा कि बिल्कुल मैंने ये काम किया है और एग्जाम में मैं अच्छे मार्क्स हंड्रेड परसेंट लाने वाला हूँ, क्योंकि एक पीछे आपने कुछ ना कुछ निशान छोड़े हैं, ये डायरी आपको प्रूफ है आपने कुछ ना कुछ किया है। ठीक है, आप जैसे ही कुछ चीज़ों को पढ़ते हो और भूल जाते हो तो पीछे कुछ निशान ही नहीं है, तो आप उसको लिख के रखो, आप उसकी लिखने की प्रैक्टिस करो, ज़्यादा से ज़्यादा आप उसको रीड करके रखो। मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके फुटप्रिंट्स होनी चाहिए पीछे, ताकि आपको पता चले कि मैं इतना दूर आया हूँ, है कि नहीं। हाँ सर, जब कभी भी कोई बड़ा आदमी कुछ काम करता है तो पीछे फुटप्रिंट्स होते हैं कि मैंने ये ये किया है। तो जब वो बीस साल का होता है या फिर तीस साल का होता है, जब वो पीछे देखता है तो उसको लगता है ये मैंने किया है, मतलब लाइफ में मैंने बहुत कुछ किया है। तो फुटप्रिंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको वही बोलना चाहूँगा, एक टास्क बनाओ, डायरी लो, उस हिसाब से काम करो और आप जो है वो सिंपल में टास्क के बेसिस पे काम करो। time table आपसे फॉलो नहीं होगा, जिसका फॉलो होता है वो आप बना सकते हो। तो I hope कि मैं क्या कहना चाहता हूँ वो आपको समझ में आया होगा। छोटा सा वीडियो है लेकिन एक बहुत बड़ी एडवाइस ये हो सकती है आपके लिए, क्योंकि आपका माइंडसेट बदलना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर माइंडसेट बदल दिया तो कुछ भी हो सकता है जीवन में, है कि नहीं। तो ज़्यादा टेंशन लेना नहीं है, बिल्कुल बिंदास्त होकर पढ़ाई करना है, ज़्यादा टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। तो ये मैं आपको बताना चाहूँगा आज की इस वीडियो में। और अगर आप क्लास ट्वेल्व में टॉप करना चाहते हो, अच्छे स्टडी मटेरियल अगर आपको चाहिए तो आज ही हमारा ऐप डाउनलोड करिए Biostudy, जिसके ऊपर क्लास ट्वेल्व के notes, study material, P Y Q P D Fs, साथ ही साथ बायोलॉजी के इंटरेस्टिंग कोर्सेस दिए गए हैं। उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ने एनरोल किया है। आप भी ऐप को डाउनलोड करिए, Link डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।